distribution channels, जितना टॉपिक ये सुनने में इजी लगता है उतना ये इजी है नहीं, इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Sonu Singh और आप देख रहे हैं Sonu Singh PPT wale। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं distribution channels के बारे में, और इस पूरी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या होता है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल का कॉन्सेप्ट, क्या इसके Importance होते हैं, क्यों ज़रूरी होता है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल और कितने तरीके के डिस्ट्रीब्यूशन चैनल होते हैं। जो Types वाला पार्ट है वो हम शॉर्ट में कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो लास्ट तक देखना आप इस वीडियो को ताकि आप इस टॉपिक को अच्छे से समझ पाओ। तो स्टार्ट करते हैं एक एग्जाम्पल के साथ। आपने कभी सोचा है कि आपके इर्द गिर्द जितनी भी चीज़ें होती हैं, आपके आसपास जितनी भी चीज़ें जो आप यूज़ करते हो, क्या वो आपके आसपास ही बनती हैं? जो उसकी मैन्युफैक्चरिंग होती है आपके आसपास ही होती है? नहीं। फॉर एग्जाम्पल, जो लैपटॉप आप यूज़ करते हो, जो कार्स यूज़ करते हो या आप सड़कों पे देखते हो, वॉचेस जो आप पहनते हो, जो आप फ़ोन यूज़ करते हो, ये किसी और शहर में भी बन सकते हैं, किसी और देश में भी बन सकते हैं, ठीक है। वहाँ से आप तक ये पहुँचाए जाते हैं ऑन डिमांड, या जो भी चीज़ें हैं आपके आसपास वाली दुकानों पर पहुँचाए जाते हैं, वहाँ पे बनते नहीं हैं। तो जो भी लोग इन्वॉल्व होते हैं इस चीज़ को करने में, मैन्युफैक्चरर से आप तक पहुँचाने में सामान, उसको इंटरमीडियरीज बोलते हैं और उसी पूरी प्रोसेस को बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन चैनल या Channels of Distribution, ठीक है। हिंदी में इसको बोला जाता है वितरण का माध्यम। वितरण मतलब डिस्ट्रीब्यूशन, माध्यम मतलब चैनल, कि किन किन माध्यम से होकर वो सामान आप तक पहुंचाया जा रहा है, जहाँ पे वो प्रोड्यूस हो रहा है और जहाँ पे वो कंज्यूम हो रहा है आप तक, ठीक है। तो क्या होता है कॉन्सेप्ट डिस्ट्रीब्यूशन चैनल का? The distribution channel is the part that a product or service takes in order to be sent from the manufacturer to the consumer. तो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल एक पाथ होता है, एक जरिया होता है, एक रास्ता होता है, जिसके जरिए जो प्रोडक्ट या सर्विस है वो मैन्युफैक्चरर से कंज्यूमर्स तक सेंड की जा रही है। जहाँ पे वो बन रही है और जहाँ पे वो कंज्यूम हो रही है, उसके बीच का पाथ होता है distribution channel. The place of production and consumption of product is not the same. बिल्कुल सही बात है, अभी हमने डिस्कस किया थोड़ी देर पहले कि जो प्रोडक्शन का प्लेस होता है, जो जगह जहाँ पे वो आ, सामान बन रहा है और जहाँ पे वो कंज्यूम हो रहा है, वो सेम नहीं हो सकता है, ठीक है। The distribution channel overcomes the place barrier in delivering the products. तो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल जो प्लेस बैरियर होता है ना, जो 4 पीस होते हैं किसी भी आइटम को बनाने के लिए, उसमें से जो प्लेस वाला पार्ट होता है वो होता है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल। कि प्लेस बैरियर अगर आता है तो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के जरिए उसको सॉर्ट किया जाता है। Various market intermediaries are used in transferring the product from the hands of producers to the final consumers or industrial users. तो बहुत सारे लोग होते हैं इन्वॉल्व प्रोड्यूसर से फाइनल कंज्यूमर्स तक प्रोडक्ट्स को पहुंचाने में, उन लोगों को हम इंटरमीडियरीज बोलते हैं, ठीक है।
These market intermediaries carry alternate names such as wholesalers, distributors, retailers, franchise dealers, jobbers, authorized dealers and agents. तो ये सारे कुछ नाम होते हैं इंटरमीडियरीज के जो इन्वॉल्व रहते हैं प्रोड्यूसर से कंज्यूमर तक सामान को पहुंचाने के लिए। होलसेलर होते हैं, इसको इनको हिंदी में बोला जाता है थोक व्यापारी, जो बहुत ज़्यादा मतलब क्वांटिटी में सामान खरीदते हैं और बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ में बेचते हैं सामान। डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं, होलसेलर्स से ऊपर ही होते हैं कि जो भी सामान आता है मैन्युफैक्चरर से वो होलसेलर्स तक पहुंचाते हैं या होलसेलर से रिटेलर्स तक पहुंचाते हैं, तो वो डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं। मतलब ऑलमोस्ट सेम काम होता है होलसेलर और डिस्ट्रीब्यूटर का। रिटेलर्स होते हैं जो डायरेक्ट कंज्यूमर के कॉन्टैक्ट में रहते हैं, जो दुकानें आपके आसपास होती हैं ना, वो सारे रिटेलर्स होते हैं, तो इसलिए उन दुकानों को रिटेल शॉप्स भी बोला जाता है। ठीक है, फ्रेंचाइज डीलर्स होते हैं कुछ कि उनके कंपनी के बेसिस पे वो क्या करते हैं, जो भी सामान का जो डीलिंग वगैरह करते हैं। जॉबर्स को भी होलसेलर का ही एक नाम बोल सकते हो, जॉबर्स। ऑथराइज डीलर्स होते हैं, एजेंट्स होते हैं। तो ये सारे जो भी लोग हैं ना, वो एक ही काम कर रहे हैं कि सामान मैन्युफैक्चरर से लेके आ रहे हैं, ये जो भी उनके ऊपर से सामान देने वाला है उनसे लेके आ रहे हैं और कंज्यूमर्स को सामान पहुंचा रहे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे कितने तरीके के डिस्ट्रीब्यूशन चैनल हो सकते हैं। सबसे पहला हो गया प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर। अब कोई ऐसा प्रोड्यूसर है जो अपने बीच में कोई इंटरमीडिएरी नहीं रख रहा है, वो डायरेक्ट अपना सामान कंज्यूमर्स तक पहुंचा रहा है, तो ये भी एक तरीके का डिस्ट्रीब्यूशन चैनल ही होता है। ठीक है, तो पहला टाइप हो गया प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर। सेकंड हो गया producer to retailer to consumer. ठीक है, तो यहाँ पे रिटेलर इन्वॉल्व हो गया। प्रोड्यूसर क्या कर रहा है, डायरेक्ट रिटेलर्स को सामान दे रहा है और रिटेलर्स क्या कर रहे हैं, कंज्यूमर्स तक पहुंचा रहे हैं। अगर आपके आसपास कोई दुकान है जो डायरेक्ट फैक्ट्री से सामान लेके आ रही है जहाँ पे वो बन रहा है, तो वो डायरेक्ट प्रोड्यूसर से लेके आ रही है और क्योंकि वो रिटेल शॉप है तो उसको रिटेलर बोला जाएगा और डायरेक्ट वो कंज्यूमर्स को पहुंचा रही है। थर्ड टाइप होता है यहाँ पे प्रोड्यूसर, होलसेलर, रिटेलर और कंज्यूमर। यहाँ पे होलसेलर और आ जाता है जो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में प्रोड्यूसर से सामान लेता है और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में सस्ते दाम पे रिटेलर्स को बेचता है वो सामान, और रिटेलर्स कंज्यूमर्स को बेचते हैं। ठीक है, नेक्स्ट टाइप होता है producer, distributor, retailer and consumer. कि प्रोड्यूसर से डिस्ट्रीब्यूटर तक जा रहा है सामान और डिस्ट्रीब्यूटर जो क्या है वो रिटेलर्स को दे रहा है और रिटेलर्स कंज्यूमर्स को दे रहे हैं। ठीक है, तो मतलब डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर को सेम ही माना जाता है। ठीक है, तो इसलिए ये भी एक तरीके का डिस्ट्रीब्यूशन चैनल हो सकता है। नेक्स्ट तरीका हो सकता है यहाँ पे एजेंट या ब्रोकर इन्वॉल्व हो जाता है। प्रोड्यूसर के बाद जो है एजेंट या ब्रोकर होता है, या इसको डीलर भी बोल सकते हैं। वो जो होता है वो डीलिंग करता है जो भी फैक्ट्री से सामान आ रहा है, और वो होलसेलर को देता है, होलसेलर रिटेलर को देता है, रिटेलर कंज्यूमर को देता है। तो यहाँ पे कुछ इन पांच तरीके के डिस्ट्रीब्यूशन चैनल हो सकते हैं। मेन चार तरीके के ही होते हैं। ये होलसेलर और डिस्ट्रीब्यूटर वाला जो है वो एक ही मान के चलो आप, ठीक है, थर्ड और फोर्थ।
तो नेक्स्ट हम देख लेते हैं क्या होता है Importance डिस्ट्रीब्यूशन चैनल का, Importance of distribution channel. यहाँ पे हम कुछ छः या सात Importance डिस्कस करेंगे और हो तो बहुत सारे सकते हैं, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बता रहा हूँ छः सात बहुत ज़्यादा इनफ होते हैं, ठीक है। अगर छः सात भी आप सही से लिख के आओगे, थोड़ा सा इसके बारे में तीन चार लाइन लिख दोगे तो मोर देन इनफ होते हैं। क्या Importance होते हैं डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के? फर्स्ट होता है provide true and valuable feedback. Distribution channel के जरिए जो भी प्रोड्यूसर है, जो भी वो सामान बना रहा है, उसको सही और वैल्यूएबल feedback मिल सकता है, जिसके जरिए वो अपने सामान में क्वालिटी में इंप्रूव कर, इंप्रूवमेंट कर सकता है, ठीक है। कैसे मिल सकता है feedback? जिसको भी वो सामान दे रहा है, एजेंट्स को, होलसेलर को, रिटेलर को, वो सारे कस्टमर्स के कॉन्टैक्ट में आ रहे हैं, ठीक है। तो अगर कस्टमर हमारे, जैसे हम दुकान से कुछ सामान खरीदते हैं तो हम दुकान पे अगर कोई feedback देते हैं तो वो feedback वो होलसेलर को देगा, होलसेलर जो भी एजेंट होगा या जो भी डीलर होगा उसको देगा, जो डीलर है वो प्रोड्यूसर को देगा, तो प्रोड्यूसर तक कस्टमर्स का feedback पहुंचता है distribution channels के जरिए। सेकंड होता है टाइमली Delivery Of Products. अभी आपने कभी अमेजोन से कुछ ऑर्डर किया है? भाई बहुत मतलब डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से भी इतनी जल्दी सामान आ जाता है। मैंने ऑर्डर किया था एक बार, फ़ोन ऑर्डर किया था, मुंबई से आ रहा था वो फ़ोन। भाई आज ऑर्डर किया है ना, एक दिन में ही फ़ोन मिल गया था मेरे को, कल शाम तक मेरे हाथ में था वो फ़ोन। ये कैसे पॉसिबल है? ये डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के ज़रिए हो पाया है, ठीक है। जितने भी उसके बीच में लोग इन्वॉल्व थे उन्होंने अपना काम किया, जल्दी जल्दी जो भी चीज़ें करी, प्रोसेस करी और डिलीवरी बहुत जल्दी की प्रोडक्ट्स की, ठीक है। स्टार्टिंग में अपने एग्जाम्पल भी देखा था कि अगर किसी और देश में भी सामान मैन्युफैक्चर हो रहा है तो कंज्यूमर्स तक वो पहुंचाया जा सकता है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के ज़रिए। थर्ड होता है मेंटेन Stock Of Products, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन चैनल में वेयर हाउसेज भी आते हैं और ये सारी चीज़ें भी आती हैं जहाँ पे मतलब सर्विसेज अवेलेबल होती हैं, जो भी प्रोडक्ट प्रोड्यूसर से लिया जा रहा है उसको स्टॉक किया जा सके। जैसे अमेजोन का ही एग्जांपल आप फिर से ले सकते हो या किसी भी ई कॉमर्स वेबसाइट का एग्जांपल ले सकते हो। आपको क्या लगता है जब आप ऑर्डर प्लेस करते हो तभी वो जाते हैं बनाने के लिए वो सामान? नहीं, वो पहले से बना के रखते हैं, अपने वेयर हाउसेज में रखते हैं, या जो होलसेलर है वो अपने वेयर हाउस में रखता है, उसके बाद वो आप तक पहुँचाया जाता है सामान। तो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के जरिए ये भी पॉसिबल हो पाया है कि जो प्रोडक्ट्स बने हुए प्रोडक्ट्स हैं उनको स्टॉक करके रखा जा सकता है। फोर्थ होता है प्रोवाइड्स Market Information. अब वही feedback वाली ही बात है, मतलब घुमा फिरा के बोला गया है कि मार्केट की कुछ भी इंफॉर्मेशन होती है ना, वो प्रोड्यूसर्स तक आराम से पहुंच जाती है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के जरिए, ठीक है। वही बात है कि कस्टमर्स अगर कुछ बोलते हैं या जो रिटेलर मार्केट में महसूस करता है कि कस्टमर किस प्रोडक्ट की ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, उनको क्या पसंद आ रहा है, वो ऊपर चेन में अपना पहुंचा देता है कि होलसेलर को पहुंचा देता है, होलसेलर एजेंट्स को पहुंचा देता है और एजेंट्स जो हैं वो प्रोड्यूसर या मैन्युफैक्चरर्स तक पहुंचा देते हैं वो चीज़ें। तो Market Information मिल जाती है जो कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है प्रोड्यूसर्स के लिए।
फिफ्थ होता है Promotion Of Goods. अब डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के जरिए आप अपने गुड्स का जो भी आप चीज़ बना रहे हो एज अ प्रोड्यूसर आप प्रमोशन कर सकते हो, ठीक है। आप क्या करोगे कि आप वे, जो भी होलसेलर्स हैं या जो भी रिटेलर्स हैं उनको कुछ चीज़ें बता दोगे कि हाँ भाई ऐसे ऐसे ये प्रोडक्ट यूज़ होता है और ये ज़्यादा से ज़्यादा बेचने की कोशिश करना। कभी आप दुकान पे गए होगे तो आपने मतलब कुछ एक्स वाई जी चीज़ मांगी तो उस जो दुकानदार है उसने पर्टिकुलर एक ब्रांड ला के दे दिया, तो वो एक तरह से प्रमोशन की ही टेक्निक है, ठीक है। तो distribution channels के जरिए आप प्रमोशन भी अच्छा कर सकते हो अपने गुड्स का। सिक्स्थ होता है Generates Employment. अभी आप सोच भी नहीं सकते कि कितनी ज़्यादा Employment जनरेट होती है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल से, ठीक है। प्रोड्यूसर अगर कोई सामान बना रहा है और उसके बीच में बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हैं कस्टमर्स तक वो सामान देने के लिए, तो उन सब का जो भी लाइवलीहुड चल रही है वो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के बेसिस पे ही चल रही है, ठीक है। तो Employment जनरेट करने में बहुत बड़ा हाथ होता है डिस्ट्रीब्यूशन चैनल का, ठीक है। तो यही था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, और पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कर देना। और पसंद आने से पहले यार आपको समझ में आना चाहिए टॉपिक, इतना कुछ था नहीं है रॉकेट साइंस इस टॉपिक में, तो ईजिली समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी दिक्कत है इस टॉपिक में अभी भी तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हो दिक्कत, ठीक है। तो लाइक हुई गई होगी अब तक तो वीडियो, अगर नहीं हुई तो प्लीज़ लाइक कर देना और सब्सक्राइब करते हुए जाना। अगर चैनल पे नए आए हो, सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब कर दो, कुछ जाता नहीं है सब्सक्राइब करने में, स्टडी का चैनल है, सपोर्ट कर सकते हो थोड़ा सा, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day.